घ्लो दोस्तो, my name is Vikas K mehr आज की वीडियो में सीखेंगे कि फोटो पसे, दागदबा, पिंपल कیسे रिमूब करते हैं और फोटो को कैसे क्लीन करते हैं दोस्तो अगर मेरे चैनल पर नई है तो चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों को साथ सेर करें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको सिखाते हैं कि फोटो गो क्लीन कैसे करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप अपना फोटो सॉप को ओपन कर लिजिए आपना Photoshop को open कर लेते हैं यह देखिए मेरा Photoshop open हो रहा है Photoshop open होने के बाद कुछ इस तरह का interface दिखेगा जिस photo को आपको edit करना है उस photo को Photoshop में open कर लेना है photo को Photoshop में open करने के लिए double click किजिए और यहां से जिस file में आप अपना photo को रखे हैं उस फाइल को open करके यहां से फोटो को select करके open कर लीजिए तो आपका फोटो फोटो सोप में open हो जाएगा है यह देखिए मेरा फोटो फोटो सोप में open हो चुका है सबसे पहले इस फोटो को फूल स्क्रीन में करनेंगे फूल स्क्रीन में करने के बाद ये देखिए मेरा फोटो पर तेर सरा दाग दबबा बना है आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे कि फोटो पर से पिमपल और दाग दबबा कैसे रिमूग करते हैं यहाँ पर देखिए आपको लेर पेनल दिखाए दे रहा है अगर आपका फोटो सोप में लेर पैनल ना दिखें तो एप सेबन का बटम होगा कीपैड में उसे प्रेस कीजिएगा तो आपका लेर पैनल दिखने लगेगा यहाँ पर देखिए लेर पैनल में एक बेग्राउड नाम से लेर दिख रहा है इस background पे right click करेंगे और यहां से duplicate layer पे click कर देंगे और यहां से कुछ नाम देना चाहिए तो नाम जे दिजिए नहीं तो ok press कर दिजिए हम यहां पे देखिए दो layer बना लिया है एक duplicate layer है और एक मेरा पहले से जो background था वो layer यहां पे नीचे की side में बना है तो यहां पे दो layer बन चुका है जो first में layer बना है फोटो नाम से उसको select रखेंगे select रखने के बाद आपको image पे जाना है एक्जिस्टन पर क्लिक करना है और यहां पे auto contrast कर देना है ताकि जो भी photo पो over color है और हट जाए हटने के बाद layer पेनल में यहां पे देखिए normal लिखा है normal पे क्लिक करके हमें आज से vivid light को select कर लेंगे तो मेरा photo कुछ इस परकार का दिखने लगा है अब इसको keyboard में control के साथ में i press करेंगे ताकि invert हो जाए ताम यहां पे control के साथ में i press कर दिये तो मेरा photo का लोग कुछ इस परकार का दिखने लगा है negative type पे अब आपको यहां से filter पे जाना है other पे क्लिक करना है और high pass पे क्लिक कर देना है यहां से आप reduce को जितना बढ़ाईएगा उतना अच्छा result दिखने के लिए मिलेगा तो मेरा photo का लोग कुछ इस परकार का दिख रहा है अब आप जितना सरकाम जो layer पे किये हैं जो duplicate layer बनाये थे उस layer को select कीजिएगा layer panel से और keypad में alt का button होगा उसे दवा कर रखेगा मतलब hold दरके रखेगा और layer mask नीचे में दिख रहा है layer में उस पे हम click कर देंगे तो जो मेरा photo पहले था photo अभी बन चुका है अब आपको यह से brush slip करना है brush, brush का shortcut की B है keypad से B प्रेस करेंगे तो brush slip हो जाएगा नहीं तो toolbar में आप देखिए brush का icon बना है इस पे हम click कर देंगे click करने के बाद उपर में setting है, set कर लिजिए mode में आपको normal रखना है opacity को 18 रखना है और follow को 100 रखना है इतना करने के बाद photo पे बरस जो बना है उसको लाकर right click कीजिएगा तो यहां से डेर सरा बरस आपको दिखने के लिए मिल जाएगा, तो यहां से 3000 वाला जो बरस है यह 300 जो लिखा है बरस का उस पे हम click कर देंगे click करने के बाद बारी अरिया में click कर देंगे तो बरस का डेलोक बोक्स हट जाएगा अब यहां पे टूनल बार में देखीगा तो दो color दिखाए दिरा एक white है और एक black है आपको भी यही color रखना है उपर में जो background color है उसको white रखना है इतना करने के बाद आप simple photo पे कुछ इस तरह से बरस करना है बरस के साइच छोटा बड़ा करने के लिए keypad में बड़ी bracket के जब बटम है उससे यूज कर सकते हैं बरस का साइच छोटा बड़ा करके photo पे बरस कर देते हैं देखे कितना असानी से photo पे से दगदबा remove हो रहा है अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें और साथ ही अपने दोस्तों को साथ share करें दोस्तों आप photo को जितना बड़ा करके बरस किजिएगा उतना अच्छा result देखने के लिए मिलेगा हम photo पे बरस कर लेते हैं इसके बाद मिलते हैं आपको भी सारा कुछ काम इसी तरह से करना है तो हम वीडियो पो थ्रौस आगे कर देता है पोटो पे बरस कर लेता है अगर आप बरस करते समय कुछ गलती हो जाए तो ctrl 8 जेट की मदद से बैक जा सकते है पोटो सोप में कुछ भी काम कर रहा है अगर आपका गलती हो जाए तो ctrl 8 जेट की मदद से बैक जा सकते हैं तो देखे मेरा पोटो पे बरस को चुका है अब यहां पे का करना है आपको layer panel में जो दो layer बनाया थे दोनों layer को मिला कर एक layer बना देना है दोनों layer को merge करने के लिए keypad में control के जात में e-press के जिएगा तो दोनों layer मिल पर एक layer बन जाएगा तो हम यहां पे control के जात में e-press करेंगे तो देखे आपे पहले दो layer था अभी एक layer बन चुका है अब हम लोग इस फोटो पे थोड़ा लिबिस्टिक एड़ करें में यहां पे फोटो पे लिबिस्टिक एड़ करने के लिए आपको layer panel में देखे है नीचे के side में आपको blending option दिख रहा है इस पे click करना है click करने के बाद उपर से solid color select कर लेना है जिस color के आपको लिबिस्टिक एड़ करना है और color यहां से select कर लेना है तो हम गुलाबी type पे रखेंगे इतना ok press कर देंगे ok press करने के बाद आपको देखेगा तो पुरा photo पे color apply हो जाएगा इतना होने के बाद keyboard में फिर control के साथ में आई प्रेस करना है तो आपका photo वसे color gap हो जाएगा अब आपको यहां पे यह जो normal दीख रहा है इस पे क्लिक करके यहां से multiply select कर लेना है अब यहां पे फिर आप लोग को बरस select करना है keyboard से बी प्रेस किजिएगा तो बरस select हो जाएगा बरस select होने के बाद उपर में opacity को hand rate कर लेना है और follow भी hand rate कर लेना अब आपको जहां पे लिविस्टिक add करना है उस सेरिया में कुछ इस तरह से print करना है जितना बढ़ा करके आप फोटो को बरस किजिएगा उतना अच्छा result देखने के लिए मिलेगा और आपको कुछ गलती भी हो जाए तो control alt Z की मदद से back जा सकते हैं देखिए कितना असानी से फोटो पे लिविस्टिक add वो रहा है दोस्तों अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों को साथ सेर भी करें और क्यों भी फोटो सोप यूज करना सीख सकते हैं फोटो पे लिविस्टिक add करने देखिए मेरा फोटो पे लिविस्टिक add वो चुका है अगर इस opacity को आप कम करना चाहते हैं तो layer panel में right side में देखिएगा तो यहाँ पे opacity भी दिया है इससे आप जितना कम किजिएगा उतना कम हो जाएगा अगर आपको लगता है तो आप कम कर सकते हैं नहीं तो ऐसे ही कैसे ही छोड़ सकते हैं हम यहाँ पे राकेंगे 80 और OK प्रेस कर देंगे मतलब इंटर प्रेस कर देंगे तो दोस्तो इसी तरह से फोटो पसे दागदबबा पिमपल रिमूब करते हैं अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को साथ सेर करें अगर आपको समयने में किसी परकार का दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करें हम आपको निव वीडियो बना कर अची तरह से पिर सम्झाएंगे मिलते हैं नेक्ट वीडियो में